नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे KP Astrology की। तो कोशिश करेंगे हम कि बहुत सरल तरीके से आपको KP Astrology की बारीकियों के बारे में बताया जाए। तो आज का जो Lesson 1 है उसमें हम ये देखेंगे कि प्लैनेट्स किस तरह रिजल्ट देते हैं और उनकी कैटेगरी कैसे बनाई जाती है, कौन से घर का, कौन से हाउस का रिजल्ट कौन सा प्लैनेट देगा, ये हम कृष्णामूर्ति पद्धति के हिसाब से समझेंगे। तो एक बेसिक प्रिंसिपल है कृष्णामूर्ति पद्धति का, या जिसको KP Astrology बोलते हैं, कि कोई भी ग्रह, कोई भी प्लेनेट है वो अपने नक्षत्र के द्वारा रिजल्ट देता है, या कोई भी प्लेनेट अपने नक्षत्र या स्टार लॉर्ड का रिजल्ट पहले देता है। तो वो रिजल्ट अच्छा होगा, बुरा होगा, फेवरेबल होगा, अनफेवरेबल होगा, ये उसका सब लॉर्ड बताएगा। तो सब लॉर्ड क्या होता है, नक्षत्र क्या होता है, इसके बारे में बहुत ज़्यादा मैं आपको नहीं बताऊंगा। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको KP Astrology का बिल्कुल बेसिक शुरुआत से कुछ तो पता होगा। तो अगर आपको नहीं पता है तो इसके लिए हम एक अलग से एक वीडियो कर देंगे, वो आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो अब planet will give result of its nakshatra. कोई भी जो प्लेनेट है वो अपने नक्षत्र का रिजल्ट देगा, ऑफ इट्स नक्षत्र। अब इसको कुंडली के ऊपर समझ लेते हैं कि ये किस तरह से होगा। अब मान लीजिए हमें चेक करना है कि ये सामने आपके प्लैनेट्स यहाँ लिखे हैं। अब हमने देखना है कि सन किस भाव का, या मान लीजिए मून चंद्रमा किस भाव का रिजल्ट देगा। तो चंद्र नॉर्मल निरयन भाव का कुंडली में लगन में बैठा है। तो अब नॉर्मल ट्रेडिशनल एस्ट्रोलॉजी में हम ये मान के चलेंगे कि चंद्र लगन में बैठा है तो ये लगन के सबसे स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देगा। लेकिन कृष्णामूर्ति पद्धति में ये रिजल्ट थोड़े डिफरेंट तरीके से देखे जाते हैं। चंद्र अपने नक्षत्र, चंद्र यहाँ पे अगर आप देखेंगे यहाँ पे एन लॉर्ड लिखा है, बुध के नक्षत्र में है, तो चंद्र अपने नक्षत्र लॉर्ड का रिजल्ट सबसे पहले देगा। तो चंद्र बुध के नक्षत्र में है, बुध तीसरे भाव में बैठा है। तो अगर आप ट्रेडिशनल एस्ट्रोलॉजी में देखेंगे तो चंद्र का थर्ड हाउस के साथ कोई भी संबंध नहीं बनता। लेकिन जब आप प्रिडिक्टिव एस्ट्रोलॉजी में, KP Astrology में आप देखेंगे तो चंद्र स्ट्रांगली थर्ड हाउस का रिजल्ट देगा और बारह हाउस में, बारह नंबर घर में यहाँ पे आप देखेंगे बुध की दूसरी राशि है। तो इस कुंडली में, ये जो सामने सैंपल जन्म कुंडली है, इसमें बुध तीन और बारह घर के रिजल्ट देगा। उसकी एक एक राशि तीसरे भाव में है, वो खुद तीसरे भाव में बैठा है, और उसकी दूसरी राशि वो बारहवें भाव में है। तो चंद्र तीन और बारह के रिजल्ट सबसे पहले देगा और अपने प्लेसमेंट और अपनी राशि के रिजल्ट बाद में देगा। तो कोई भी प्लेनेट सबसे पहले रिजल्ट देगा अपने नक्षत्र के, और वो रिजल्ट अच्छा होगा, बुरा होगा, फेवरेबल होगा, अनफेवरेबल होगा, वो बताएगा सब लॉर्ड। तो चंद्र अपनी ही राशि में तेईस डिग्री चल चुका है, इसके ऊपर जो नक्षत्र रूल करता है वो बुध का ही है। तो बुध नक्षत्र लॉर्ड की तरह अपीयर हुआ और सब लॉर्ड बना चंद्र। तो चंद्र अपने नक्षत्र लॉर्ड बुध का सबसे पहले रिजल्ट देगा। तो अगर जब हमें तीसरे घर का रिजल्ट देखना होगा तो सबसे पहले हम चंद्र को मान के चलेंगे कि चंद्र तीसरे घर का रिजल्ट देगा। तो इसको बहुत सरल तरीके से KP Astrology में बनाया जाता है, एक टेबल बनाया जाता है ए बी सी डी करके। हम यहाँ पे उसको बना के आपको दिखाता हूँ, आपको बहुत आसानी से वो समझ में आ जाएगा। ए बी सी और डी, ये A B C D table है, ये आपको बहुत सारे सिंपल सॉफ्टवेयर में मिल जाएगा। ए में सबसे स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देगा, ए में जो प्लेनेट आएगा जो आएगा वो सबसे स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देगा, वेरी स्ट्रॉन्ग। बी में जो प्लेनेट लिखेंगे वो स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देगा। सी में जो प्लेनेट लिखेंगे वो गुड रिजल्ट देगा और डी में जो लिखेंगे वो वीक रिजल्ट देगा। तो अब ए बी सी डी में लिखेंगे क्या? तो ए में सबसे पहले हमें पता है कि स्टेलर एस्ट्रोलॉजी में या KP Astrology में, कृष्णा मूर्ति पद्धति में कोई भी ग्रह अपने नक्षत्र का रिजल्ट देता है। तो अगर हमें ये जानना है कि पहले भाव का रिजल्ट कौन देगा, तो सबसे पहले हम ए में जो प्लेन प्लेनेट इन नक्षत्रा ऑफ प्लेनेट इन हाउस, इसको किस तरह समझेंगे? जो ग्रह, अब यहाँ पे अगर हमें देखना है कि पहले ग्रह का सबसे स्ट्रॉन्ग सिग्निफिकेटर कौन सा प्लेनेट बनेगा या कौन सा ग्रह रिजल्ट देगा, तो वो हम देखेंगे कि पहले भाव में जो ग्रह बैठा है जो कि इस सामने सैंपल कुंडली में चंद्र है। तो चंद्र के नक्षत्र में जो ग्रह होगा वो सबसे पहले पहले भाव का सबसे स्ट्रॉन्ग सूचक बनेगा। तो चंद्र इस वक्त एज अ नक्षत्र लॉर्ड किस प्लेनेट के सामने अपीयर हो रहा है, हम ये इस तरफ देखेंगे। तो शनि इस वक्त चंद्र के नक्षत्र में है। शनि के नक्षत्र लॉर्ड या के तरह या स्टार लॉर्ड भी बोलते हैं इसको, चंद्र आ रहा है। तो शनि हमारे इस एबीसीडी टेबल में, हमारे इस एबीसीडी टेबल में फर्स्ट हाउस का सबसे स्ट्रॉन्ग सिग्निफिकेटर शनि बना। जब इस कुंडली में, अगर ये जन्म कुंडली किसी की हो इस समय की, तो चंद्र एज अ नक्षत्र लॉर्ड शनि में अपीयर हो रहा है, तो शनि सबसे स्ट्रांगली रिजल्ट देगा चंद्रमा पहले घर का। और उसके बाद बी में प्लेनेट इन दी हाउस, जो ग्रह किसी भाव में बैठा है वो उस भाव का सबसे दो नंबर का सबसे अच्छा स्ट्रॉन्ग वाला सूचक बनेगा या सिग्निफिकेटर बनेगा। तो पहले भाव में चंद्र बैठा है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे मून। अब सी में आएगा, सी कैटेगरी का गुड लेवल का सिग्निफिकेटर पहले घर का कौन बनेगा? प्लेनेट इन दी स्टार और नक्षत्र ऑफ हाउस लॉर्ड, जो इस भाव का, पहले भाव का मालिक है। पहले भाव में आप देखेंगे राशि है चार नंबर, इसका मालिक है चंद्र। तो चंद्र के नक्षत्र में जो प्लेनेट होगा वो पहले भाव का सी लेवल का भी सूचक या सिग्निफिकेटर होगा। तो हमने अभी देखा क्योंकि चंद्र पहले भाव में ही बैठा है तो शनि हुआ, तो सी लेवल में भी हम यहाँ पे शनि लिख देंगे। और D lord of the house, तो मून खुद जो उस भाव का मालिक है, पहले भाव का मालिक इस कुंडली में चंद्र है। अब दूसरे भाव की तरफ चलते हैं कि दूसरे भाव में का कौन रिजल्ट देगा। तो दूसरे भाव में जिस तरह आप देख रहे हैं कि कोई भी ग्रह नहीं है, तो दूसरे भाव में कोई ग्रह नहीं है, तो पहले कॉलम में जो हमने ए वाला कॉलम बनाया, ए वाले कॉलम में दूसरे भाव के आगे डैश आ जाएगा या खाली आएगा। दूसरा हमारा है प्लेनेट इन दी हाउस, तो दूसरे भाव में क्योंकि कोई प्लेनेट नहीं है तो वहां पे दूसरे भाव में पहले ए और बी कॉलम में डैश आ जाएगा। अब देखेंगे प्लेनेट इन दी स्टार और नक्षत्र ऑफ हाउस लॉर्ड। तो हाउस लॉर्ड कौन है? दूसरे भाव में पांच नंबर लिखा है, तो पांच नंबर राशि लियो है, सिंह राशि है, जिसका मालिक सूर्य है। तो सूर्य के नक्षत्र में जो प्लेनेट होगा वो दूसरे भाव का सबसे स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देगा। तो सूर्य यहाँ पे नक्षत्र लॉर्ड वाली लाइन में हम देखें तो सूर्य राहु के, राहु जो है सूर्य का, सूर्य के नक्षत्र में है, सूर्य राहु का नक्षत्र लॉर्ड बनके अपीयर हुआ है। तो राहु हमारे सी कैटेगरी का सूचक बना। तीसरा लॉर्ड ऑफ द हाउस वो सूर्य है, वो हमने अभी देखा कि पांच नंबर राशि है। अब तीसरे भाव का रिजल्ट कौन देगा? सबसे पहले देखेंगे जो प्लेनेट वहां बैठा है, प्लेनेट जो बैठा है बुध, बुध के नक्षत्र में जो प्लेनेट होंगे वो ए लेवल के प्लेनेट इन नक्षत्र ऑफ प्लेनेट इन हाउस। तो तीसरे भाव के रिजल्ट बुध के नक्षत्र में बैठे हुए प्लेनेट देंगे। तो बुध के नक्षत्र में इस वक्त चंद्र है और शुक्र है। ये सामने आपके चंद्र बुध के नक्षत्र में है और शुक्र बुध के नक्षत्र में है। तो चंद्र और शुक्र, मून और वीनस। उसके बाद प्लेनेट इन दी हाउस, तो तीसरे भाव में बुध बैठा है, तो बुध हम यहाँ पे लिख देंगे स्ट्रॉन्ग बी कैटेगरी में। सी कैटेगरी में अब आएगा जो राशि वहां है, तो यहाँ पे बुध की ही राशि है, तो हमने जो राशि है उसकी राशि के जो लॉर्ड में जो प्लेनेट होगा, तो यहाँ पे बुध ही lord of the third house हुआ, तो वहां पे चंद्र और शुक्र फिर से आ जाएंगे यहीं पे, तो मून और वीनस। और lord of the house Mercury खुद ही है, वो हमने देखा कि वहां पे छह नंबर था। अब, अब चौथे भाव का रिजल्ट देखते हैं कि चौथे भाव में कौन-कौन से प्लेनेट बैठे हैं, उनके नक्षत्र में जो प्लेनेट होंगे वो चौथे भाव का सबसे पहले रिजल्ट देंगे KP Astrology में। तो दो प्लेनेट बैठे हैं सूर्य और मंगल। तो सबसे पहले देखते हैं सूर्य के नक्षत्र में कोई प्लेनेट है, तो सूर्य के नक्षत्र में राहु है, तो ए कैटेगरी में यहाँ सबसे पहले राहु आ जाएगा। और फिर मंगल के नक्षत्र में दूसरा ग्रह बैठा है मंगल, तो मंगल के नक्षत्र में देखेंगे कौन से प्लेनेट है, तो तीन ग्रह इस वक्त मंगल के नक्षत्र में है, मंगल खुद, बुध और बृहस्पति जुपिटर। तो Mars, Mercury, Jupiter, Mars, मंगल, मरकरी, बुध, बृहस्पति, जुपिटर या गुरु। तो ये चार प्लेनेट ए कैटेगरी के सूचक बनेंगे चौथे भाव के। तो चौथे भाव में हमने देख लिया कि जो प्लेनेट इसमें बैठा है उसके नक्षत्र में कौन है। अब दूसरी कैटेगरी बी कैटेगरी के सूचक कौन बनेंगे, जो उस भाव में प्लेनेट खुद बैठे हैं, तो वो है सूर्य, सन और मंगल। अब हाउस लॉर्ड के नक्षत्र में यहाँ पे सात नंबर राशि है, तो सात नंबर राशि तुला राशि लिब्रा, इसका मालिक जो है शुक्र। तो अब जो प्लेनेट शुक्र के नक्षत्र में होंगे वो चौथे भाव का सी लेवल का रिजल्ट देंगे। तो इस वक्त शुक्र के नक्षत्र में कोई भी प्लेनेट नहीं चल रहा, तो यहाँ पे सी कैटेगरी में डैश आ जाएगा। चौथी कैटेगरी है लॉर्ड ऑफ द हाउस, तो वो हमने अभी देखा कि शुक्र है। तो पांचवें भाव की तरफ चलते हैं। पांचवा भाव यहाँ पे दो ग्रह यहाँ पे भी बैठे हैं, केतु और शुक्र। तो केतु और शुक्र के नक्षत्र में जो प्लेनेट होंगे वो पांचवें भाव का ए लेवल का सूचक बनेंगे। तो शुक्र के नक्षत्र में हमने अभी चेक किया कि कोई भी ग्रह इस वक्त नहीं चल रहा इस कुंडली में, और केतु के नक्षत्र में भी इस वक्त कोई भी प्लेनेट नहीं चल रहा। तो पहली ए कैटेगरी में डैश आ जाएगा और दूसरे में वीनस, बी कैटेगरी में प्लेनेट इन दी हाउस आ जाएगा, तो वीनस और केतु लिखा जाएगा। लॉर्ड ऑफ द हाउस आठ नंबर राशि मंगल की है, तो मंगल के नक्षत्र में जो प्लेनेट होंगे वो पंचम भाव के, पांचवें भाव के रिजल्ट देंगे। तो मंगल के नक्षत्र में इस वक्त मंगल, बुध और बृहस्पति चल रहे हैं, जो हमने अभी ऊपर भी देखा था, मंगल खुद, जुपिटर और बुध, मरकरी। और लॉर्ड ऑफ द हाउस हमने अभी देखा कि मंगल है, तो यहाँ पे मार्स फिर से लिखा जाएगा। अब छठे भाव के देखते हैं कि छठे भाव में कोई प्लेनेट नहीं है, और तो ए और बी में, क्योंकि पहले भाव छठे भाव में कोई प्लेनेट नहीं है तो ए में डैश आ जाएगा, प्लेनेट इन दी हाउस भी कोई नहीं है तो डैश आ जाएगा। अब सी कैटेगरी में हम देखेंगे कि हाउस लॉर्ड जो नौ नंबर राशि का जो मालिक है, जो ग्रह है, उसके नक्षत्र में कोई प्लेनेट है, तो यहाँ पे बृहस्पति है, तो गुरु या जुपिटर के नक्षत्र में कोई भी ग्रह इस कुंडली में नहीं है, तो सी लेवल पे भी यहाँ पे डैश आ जाएगा। और lord of the house Jupiter है, नौ नंबर राशि धनु राशि। तो अब सप्तम भाव की तरफ चलते हैं कि सेवंथ हाउस के रिजल्ट कौन से प्लेनेट देंगे। तो जुपिटर और सैटर्न, बृहस्पति और शनि के नक्षत्र में कोई ग्रह होगा वो सबसे पहले सप्तम भाव का रिजल्ट देगा। तो जुपिटर के नक्षत्र में अभी कोई प्लेनेट नहीं है, ये हमने देखा। अब शनि को चेक कर लेते हैं। केतु इस वक्त शनि के नक्षत्र में चल रहा है, तो यहाँ पे केतु आ जाएगा, सप्तम का सबसे पहले रिजल्ट देगा। फिर planet in the house B category में जुपिटर और सैटर्न। फिर हाउस लॉर्ड के नक्षत्र में, अब lord of the house Shani खुद ही है, तो शनि के नक्षत्र में जो प्लेनेट होंगे वो सी लेवल के बन जाएंगे, तो वो केतु है। और lord of the house Shani खुद है, शनि की राशि है वहां पे सप्तम भाव में दस नंबर। अब यहाँ पे फिर से आठवें भाव की तरफ चलते हैं। आठवें भाव के सूचक कौन बनेंगे? तो आठवें भाव में अब कोई प्लेनेट नहीं है, तो ए और बी कैटेगरी में आठवें भाव में डैश डैश आ जाएगा। उसके बाद अब लॉर्ड ऑफ द हाउस यहाँ पे शनि है, तो शनि के नक्षत्र में हमने देखा केतु है, तो केतु बनेगा आठवें भाव का सी लेवल का सूचक। और lord of the house Shani खुद है, तो शनि वहां पे डी लेवल का आ जाएगा, सूचक बनेगा, सिग्निफिकेटर बनेगा। और अब चलते हैं नवम भाव की तरफ। नवम भाव में बृहस्पति की बारह नंबर राशि है, वहां पे कोई भी प्लेनेट नहीं बैठा, तो ए और बी कैटेगरी में और इवन सी कैटेगरी में, क्योंकि जुपिटर के नक्षत्र में अभी कोई भी प्लेनेट इस कुंडली में नहीं है, तो ए बी और सी में खाली रहेगा, डैश आएगा। और <clears throat> lord of the house D category में जुपिटर आ जाएगा। अब दसम भाव का रिजल्ट कौन से प्लेनेट देंगे किस, वो हम देखते हैं। दसम भाव में कोई भी प्लेनेट नहीं है, तो ए और बी कैटेगरी में डैश आ जाएगा। और लॉर्ड ऑफ द हाउस यहाँ पे मंगल है, तो मंगल के नक्षत्र में जो प्लेनेट होंगे वो रिजल्ट देंगे दसम भाव के, तो मंगल खुद अपने नक्षत्र में है, बुध मंगल के नक्षत्र में है, गुरु जुपिटर मंगल के नक्षत्र में है। तो मंगल, बुध और बृहस्पति ये तीनों रिजल्ट देंगे टेंथ हाउस का, मरकरी, मार्स और जुपिटर, ये दसम भाव का रिजल्ट देंगे। और लॉर्ड ऑफ द हाउस मंगल खुद है, दसवें भाव में एक नंबर राशि लिखी है जो मंगल की है, तो मंगल यहाँ पे रिजल्ट देगा। अब ग्यारह भाव लाभ भाव का लाभ स्थान का रिजल्ट कौन देगा, कौन सा प्लेनेट देगा? प्लेनेट इन दी हाउस है राहु, तो राहु के नक्षत्र में जो प्लेनेट होंगे वो सबसे स्ट्रॉन्ग लेवल का, ए लेवल का रिजल्ट देंगे। तो राहु के नक्षत्र में इस वक्त सूर्य चल रहा है इस कुंडली में, तो सूर्य रिजल्ट देगा ग्यारह भाव के सबसे पहले। फिर planet in the house Rahu आ जाएगा बी कैटेगरी का। फिर लॉर्ड ऑफ द हाउस के नक्षत्र में, तो यहाँ पे दो नंबर राशि लिखी है, तो ये शुक्र की राशि है, तो शुक्र के नक्षत्र में अभी कोई भी प्लेनेट नहीं है, तो यहाँ पे डैश आ जाएगा। और lord of the house D level का वीनस खुद आएगा as a lord of house, क्योंकि वो उस घर का भाव का मालिक है। तो बारह नंबर में अभी कोई भी प्लेनेट नहीं है, और तो ए और बी कैटेगरी में डैश डैश आ जाएगा। और अब हम लॉर्ड ऑफ द हाउस जो कि बुध बना, तीन नंबर राशि है यहाँ पे बुध की, तो बुध के नक्षत्र में जो प्लेनेट होंगे वो सी लेवल के सूचक या सिग्निफिकेटर बनेंगे। तो चंद्र और शुक्र इस वक्त इस कुंडली में बुध के नक्षत्र में है, तो चंद्र और शुक्र सी लेवल के सूचक बनेंगे। और lord of the house Mercury तीन नंबर राशि है वहां पे वो है। तो ये हमारा A B C D table बनके तैयार हो गया। अब इसको थोड़ा छोटा करके देखते हैं। अब KP Astrology में हमें अगर अब रिजल्ट देखना होगा तो आपको पता है कि KP Astrology में कॉम्बिनेशंस काम करते हैं। अब जैसे मैरिज के लिए सेवंथ हाउस प्राइमरी माना जाता है और हेल्प सपोर्टिंग में दो और ग्यारह को लिया जाता है। सातवें भाव से हम अपने जीवन साथी को देखते हैं, अपने पार्टनर को देखते हैं। सेकंड हाउस इन्वॉल्व होता है क्योंकि शादी के बाद हमारी कुटुंब में, हमारी फैमिली में एक एडिशन होती है। इलेवेंथ ग्यारहवें भाव को परमानेंट फ्रेंडशिप या एक ऐसा साथी जो सदा हमारे साथ रहेगा सुख दुख में, और गेन को भी, लाभ को भी ग्यारहवें भाव से देखा जाता है। तो KP Astrology में दो, सात और ग्यारह ये शादी के लिए देखे जाते हैं। अब अगर ये किसी की कुंडली हो, इस तरह की हो, हमने एबीसीडी टेबल बना लिया, अब मुझे ये देखना हो कि शादी कब होगी और किन ग्रहों की दशा अंतर्दशा में होगी, तो मुझे दो, सात और ग्यारह, इसमें जो प्लेनेट अपीयर हुए हैं दो सात और ग्यारह, इनकी दशा भुक्ति अंतर में हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि शादी किसी व्यक्ति की या जातक की हो जाएगी। इसी तरह अगर हमें चाइल्ड बर्थ के लिए देखना हो तो फिफ्थ हाउस प्राइमरी हाउस है चाइल्ड बर्थ के लिए, तो यहाँ पे प्राइमरी हाउस दो पाँच दो addition in family, eleventh is gain, तो दो पाँच ग्यारह अगर होगा तो यहाँ पे दो सात की जगह दो पाँच ग्यारह वाले प्लेनेट उठा लेंगे हम जो इसमें एबीसीडी टेबल में। अब ए लेवल के जो प्लेनेट होंगे वो सबसे स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देंगे, बी लेवल के थोड़ा कम स्ट्रॉन्ग देंगे, सी लेवल के ठीक ठाक रिजल्ट देंगे और डी लेवल के वीक रिजल्ट देंगे। तो इस तरह से KP Astrology में हम बहुत आसानी से बना सकते हैं ऐसा टेबल और इससे कोई भी प्रिडिक्शन बहुत आसानी से की जा सकती है। तो इसके आगे भी हम और ऐसे लेक्चर्स करते रहेंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें। Thank you very much.